दिग्गज इन्वेस्टर और मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज के चेयरमैन और कोफाउंडर रामदेव अग्रवाल ने कहा है कि बीएसई Sensex अगले फाइव इयर्स में दो गुना होकर एक लाख साठ हज़ार तक पहुँच सकता है। हमारे सहयोगी C N B C T V eighteen के साथ एक कॉन्वर्सेशन में अग्रवाल ने कहा कि Sensex हर ईयर लगभग पंद्रह प्रतिशत की दर से बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि Share Market में हर मंथ सीप के जरिए ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ से अधिक राशि आ रही है, जो अपने आप में एक रेवोल्यूशन से कम नहीं है। यहाँ इंटरव्यू के एडिटेड अंश हैं। नेक्स्ट बिग टारगेट। सवाल, कुछ इयर्स पहले आपने Sensex के एक लाख तक पहुँचने का टारगेट बताया था। आज हम अस्सी हज़ार पर हैं। अब हमें एक और बड़े लक्ष्य की ज़रूरत है। जब आप टारगेट के करीब आते हैं तो दूसरे टारगेट के लिए बड़ी संख्या की ज़रूरत होती है। जवाब, आप अगले टेन इयर्स की बात करें तो मैं आपको इसके भी बड़ी संख्या बताऊंगा। ये बस कंपाउंडिंग है जिसे बढ़ते ही जाना है। मैंने अपना करियर जब शुरू किया तब Sensex 100 पर था। 1980 में मैंने अपना पहला Share खरीदा और उस टाइम Sensex 100 पर था। आज यह अस्सी हज़ार है। 44 इयर्स में इसके कंपाउंडिंग की दर सोलह दशमलव चार प्रतिशत है। साल दर साल 44 इयर्स तक मैंने इस मार्केट को बढ़ते देखा है। पहले मुझे लगता था कि यह हर ईयर पंद्रह प्रतिशत की दर से बढ़ रहा है, लेकिन इसकी ग्रोथ सोलह प्रतिशत से भी अधिक है। इस दर पर Sensex हर फाइव इयर्स में दोगुना हो जाता है। जैसे चालीस हज़ार से अस्सी हज़ार तक ये फाइव इयर्स में ही हो गया। यानी लंबी अवधि में भी Sensex का रिटर्न पंद्रह माइनस सोलह प्रतिशत रहा है। इसलिए यह मानने का कोई रीज़न नहीं है कि आगे चलकर इंडेक्स की ऐसी स्पीड नहीं रहेगी। ये चौदह हो सकता है, ये सोलह भी हो सकता है। इसलिए हमें बेस रेट को पंद्रह पर ही रखनी चाहिए। इस दर से दो हज़ार उनतीस तक हम एक लाख साठ हज़ार पर पहुंच जाएंगे। क्या यह एक बड़ी संख्या है या अभी हमें इसे फिर से दोगुना करना चाहिए? स्मॉल इन्वेस्टर्स इम्पैक्ट। सवाल, Share Market में इस टाइम छोटे इन्वेस्टर्स भी खूब पैसा लगा रहे हैं। इससे एफ आई I S का मार्केट पर कुछ असर कम हुआ है। यही रीज़न है कि यह मार्केट उस स्थिति से बहुत अलग है जहां हम शायद दस माइनस पंद्रह इयर्स पहले थे। क्या यह आपको परेशान नहीं करता है कि शेयर्स के पीछे इतना पैसा लगा हुआ है? क्या यह अपने आप में एक रिस्क है जिस पर लोग ध्यान नहीं देना चाहते हैं? जवाब, इसमें परेशानी की क्या बात है। यह मेरे 40 इयर्स के करियर की सबसे सुखद स्थिति है। देश की आबादी 140 करोड़ है। ऐसे में Share Market में कम से कम 50 करोड़ लोग तो होने ही चाहिए। Share Market अब अधिक समावेशी हो रहा है और रिस्क कैपिटल अब सिर्फ अमीर वर्ग से ही नहीं आ रहा है।
आज देश की एक बड़ी सीप के जरिए 500 से लेकर 5000 रुपये तक हर मंथ Share Market में निवेश कर रही है। इसके जरिए Share Market में हर मंथ बीस हज़ार रुपये माइनस बाईस हज़ार या हर ईयर दो लाख चालीस हज़ार करोड़ रुपये रुपये आ रहा है। यह अपने आप में एक बड़ी रेवोल्यूशन है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।